यो वाट्स आप गाइस कैसे आपसे भी लोग वेलकम बैक टू नेधर गेम से वीडियो तो गाइस आज हम लोग दुबारा से केली जा रहे हैं रेंच सिमिलेटर और गाइस तो जैसा कि आपसे भी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में मैंने अपने रेंच में एक ब बहुत सारा पैसा कमा के इस गेम में बन जाएंगे एक बिग बिलियनेर बट बिलियनेर के पास अभी कोई घर नहीं है वह बिचारा पीछे उदर टेंट में सोता है इसलिए गाइस आज के वाली जो वीडियो बहुत जादा अमेजिंग होने वाली है क्योंकि हम बनाने वाल इसलिए इस बार ना पिग लाके भर दिये और अभी यह जो पिग है ना ब्रेड कर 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 के देखो कितने सारे चोटे-चोटे फिग लेकर आचुके हैं बड़े आर देखो इन इतने सारे पिक से ना पैसा तो बहुत ज़्यादा मिल जाथा बटी ने पालना बहुत ज्यादा मुश्किल है देख रहे हो कितने बड़े-बड़े मैंने आपर यह बाउल बना दें मतलब की देख रहे हो कितना सारा खाना मैं इसलिए बहुत ज़ादा हाड है यह जगह चोटी पर रहे थी इसलिए मैं उनने वहां ले गया हूँ अब देखो बात करते हैं एक बड़ा में मनाने की तो हमें बड़ा मेंशन मनाने के लिए बहुत सारी लकडिया चाहिए और उसके साथ साथ बहुत सारा मेटल भी चाहिए अगर हम उसमें कुछ मेटल का मटेरियल यूज करते हैं तो बाकि यह जो अपनी आप यह देख पा रहे हो ना भाई साब सेम टू सेम वही आल अ मैं उधर वो जो देख रहे हो ना सामने उसके अंदर मूव कर देता हूं वहां पर यह अच्छे से स्पेस में रह पाएंगे ना अराम से ज्यादा बड़े रहेगा चलो भाई सारे का सारे एग मैंने यहां से कलेक्ट तो कर ली है इसको मार्केट में ले जाके तो नहीं बे रहेगा 3-4 मैंने मूव कर दी हैं बस रह गए हैं छोटे वाले इनको भी लेकर आना होगा चलो भाई यह भी आ गई तो भी चल ओकी गाइस तो अभी ना मैंने एक एक करके हर एक चिकन को उनके चूजों को यहां पर मूव तो करवा दिया है बट अभी ना मुझे इनके लि यहां पर बनाना पड़ेगा एक वाटर का बना देते और एक फूड का बनाते है तो बनाने के लिए मुझे पहले जाना है बिल्ड में इनका बाउल कौन सा बटर हैगा चोटा बड़े वाला फैसे जार इनकी हाइट बहुत कम होती है तो चोटे बाउल बनाएंगे वही ज् तरीके से लेट्स को अब बस ना गाई यह इनके ब्लूप्रिंट है मुझे इसके अंदर ना लाके लकडियां लगानी है तभी यह पूरा कम्प्लीट होगा लेट्स को हम लोग यहां से बाहर निकलते हैं और मुझे इसे तोड़ना होगा क्योंकि अभी यह मेरे किसी भी काम क यह मैंने से तोड़ा यह भी तोड़ा और लेट्स को यह मैंने से पूरा तोड़ दिया है फिलाल अभी मेरे पास जितनी भी वुड़न लॉक्स पड़े हैं वो सारे के सारे अंदर ही है तो चलते हैं सीधा अपने में रूम में और यहां पे लिजाकर इन मशीन को लेट्स को एक प्लैंक दो तीन चार के खुला गेट इसमें लाके मैंने लगा दिये तो फूड वाला है कंप्लीट हो चुका है फिलाल अभी मैं यह दो कंप्लीट कर देता हूं उसके बाद मैं मार्केट जा रहा हूं वहां से मैं धेर सारी लकडियां खरीद के लाँगा ए मैं से यार बहुत जादा मुझा आता कसम से और राइट तो बकिट ऊपर आ चुकी है जल्दी से ले जाके पानी डाल देते हैं लोग पानी पी पानी आ गया अब बस थोड़ी तेर में तुमारे लिए मैं फूड भी ला रहा हूं अंदर आराम से बैठो तुम सब इन लोग मुझे मत परेशान करना है ठीक है मैं जा रहा हूं मार्किट अरे इसके से बाहर कहा है अंदर चल यह करा गेट बन लेट्सकू फाइब बाहर निकलने लग गया है तो अभी न मुझे बहुत बड़ा मेंशन मनाना है मैं चाहूं तो लकडियां बैठ के सारी की सारी काट भी बन वैसे यार देखो भी ना मार्किट जाने के जरूत नहीं है क्योंकि घर से पहले मुझे बनाना है ब्लूप्रिंट यह गाड़ी में बाहर कर ले तो मन बन कोई बाहर नहीं आएगा बड़ा परेशान करते हैं हाँ तो पहले ना में ब्लूप्रिंट बनाना है और ब्लू दिरेक्शन में ही बनाने वाला हूँ तो सबसे पहले मुझे जाना है बिल्ड में और घर बनाने के लिए हमें हर एक टाइप का मटेरियल यूस करना होगा जैसे ट्राइंगल फांडेशन नॉर्मल वुड की स्कॉर वाली फांडेशन और हर डूर फ्रेम वुड़न डूर व थोड़ा तिरचा सा बन जा तो गंदा लगे का पतानी आएट गो यहां पर बढ़ाज बादा पर इक लगाया धुले कि उसकी काम कानी रहे घ्ला ता मतलब गीज री जो भी चीजेशे तो senior вот ग्लय lodge नें इपर बहुव तोड़ा सा चोटा कर देते हैं तो गाइस यह साइसना मुझे इनफ लग रहा है बस लेट साइट से मुझे ना एक यह वाली अब यह दोनों साइट से बराबर हो जाएगा अगर फ्रेंट से देखे तो बाकि अब हम लोग आगे का बिल्ड करते हैं 123456 और राइट गाइस तो फाइनली जो फ्लोर की फाउंडेशन है वह समल्लों पूरी कंप्लीट हो चुकी है अब मैं सूच रहा हूं कि ना अपने में इक गराज होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इस गराज के लिए मुझे यहां पर एक राम लगाना होगा विट तो यह रा वुडिन फाउंडेशन राम वह यहां पर लगा देता हूं अब अपनी कोई भी गाड़ी आएगी वो इस पर यू चड़ेगी फिर उसके पर रहे मतलब बाहर से कोई जानवर वान राके उस पर टकर ना माड़े इतना नहीं होने माला वैसे हां तो हम लोगे काम करते हैं यहां पर भी एक शॉर्ट वाली वाल लगाते हैं कुछ इस तरीके से और यह हो जाएगी घर की मेन एंट्रेंस इसलिए आगे वाल लगा दे कुछ इस तरीके से लेट्स को काफी सही लग रहा है वैसे अब इसके बाद हम लोग यहां पर एक गयाप देके एक वाल इधर लगाते हैं फिर यहां पर भी चोड़ देते हैं और वो गयाप मैंने क्यों चोड़े हैं वो मैं आपको बताता हूं क्योंकि मैंच आ रहा हूं क यू लगे का तो अच्छा लगे का यह नहीं अच्छ गंदा लग रहा है एक यहां लगा ठीक है यहां पर स्टेर्स लगनी चाहिए रूप जो मैं इधर के लिए नहीं स्टेर्स तूंड के लाता हूं स्टेर्स यहां पर लग जाए ओ नाइस अभी देखो घर काना एकदम बेस्तियार हो जोगा है अगर अमें घर में जाना है हमें यू इस टेर्स तरनी है यह बाहर का थोड़ा बोट एरिया हो गया ऐसी हम लोग यहां पर कुछ नहीं कुछ समान रख देंगे घर के अधर अगर पार्किंग से आते हैं मिलब गिराज से आते हैं तो यहां से एंट यहां पर करते हैं इस समयल इसे साइट पर यहां में बेट बेडी एग और मुझे आख साइट पर पर आर्पने वाली यहां तोड़ के यहां मेरा फ्प ने शोली चलता है हाँ तो यहां पे लगाने है स्था कर रोटेट वेट एक लगई दूसरी लग गई यह काफी सही लग रहा है अब हमें अंदर की एक अंधर के लिए एक लिए बाम बना सकते हैं विंड यह विंडो अपनी लगेगी यहां पर पर बीच में लगेगी एंटर्स तो उसके लिए में को लगाने डौर फ्रम यह वाला लेट्स को भाई साभ तो काफी सही लग रहा है अपना विंडु वाली वॉल मुझे अब अगान लगेगी यहां पर एक लगा द abortion हैं सेम तो सेम यहां पर लगा देते हैं और दो विंडो अपनी इसाइड पर भी होनिंशिए इधर तो एग ठीक है अब इधर भी नॉर्मल वॉल लाधाते हमब और और रायट तो बहुत ज़्यादा रात होने को आगी है जल्दी से चलके सोते हैं लाइट जलाके भी सामने का कुछ नजर नहीं आ रहा गुड मॉर्निंग गाइस तो अभी सुवह हो चुकी है और काफी जदा बढ़िया मौसम हो रहा है आज भी तो यही है वह अपना प्यारा सा घर जो कल र और हाँ जो चीज मैं कहा रहता है आप लोग दिख के हरान हो जाओगे वो है एक पिग भाई लास नाइट में जब सोने जा रहता तो मैं सोचा कि सब लोग को ना खाना दे देते हैं ताकि वो भूके ना रह जाए पूरे रात पर तो तभी रात में अपना एक पिग ना बा बस मैं अकेला बहार जाओंगा लेट्स को फट फट से गाड़ी पे बैठते हैं और हाँ मुझे बहुत सारी लकडियां खरीद के लानी है तो उसके लिए मुझे एक बड़ी गाड़ी भी खरीदनी पड़ेगी जिसके अंदर मैं उतना सारा समान भर पाऊं क्योंकि अभी पैसे बहुत सारे हैं पर गाड़ी कोई भी भी धंकी नहीं खरीद दी मैंने अभी तक क्यूंकि मैं और यहां तक आया ही हूं तो एक बारी नहीं गाडियों की रेट पता कर लेता हूं क्या चल रहे हैं और मुझे कौन सी गाड़ी खरीदनी चाहिए होके तो हम लोग आगे वही पुरानी कार लेके यह लोग बेचते रहते हैं तो यह मैं पहुंच चाहूं सीधा हाडवेर स्टोर पे फड़ावट अपनी गाड़ी को अंतर लेकर चलते हैं और यहां से मुझे खरीदने हैं धेर सारे वोड़न प्लांक्स और मैं सूच रहा हूं कि क्यों ना हम लोग एक ट्रेलर भी खरीद ले और अपनी घर के लिए मुझे बहुत सारा पेंट भी यहां से खरीदना होगा यहां पर हमें पेंट भी मिल जाता है तो मैं अपनी घर पर कौन से कलर का पेंट करूं यार मुझे समझ नहीं आ रहा है येलो करेगा येलो से काफी जदा बढ़िया येलो ब्लक की वैसे खाली पीजी ओर एक्साइटिड हो रहा हूं मुझे कुद आइडिया नहीं है कैसा दिखने वाला येलो और ब्लक कलर का घर तो पेंट बकिट कहा यह पिछे है क्या पेंट बकिट कहा है बाहर आई है मैं एक बड़ी चेक कर कर रहाता हूं में इनको दि लिखने वाला इसको यहां पर मैं रखवा देता हूं दूसरी भी लाते हैं तो वह येलो ता और यह है ब्लक पेंट कैन इसको भी मैं पीछे रखवा देता हूं पहले इतना सा पेंट करके देखेंगे अच्छा लगेगा तो और लेकर आएंगे वरना कोई दूसरा कलर चू खरीद लिए हैं और अभी यह सारे के सारे बाहर मेरे को मिल जाएंगो बाइ-बाइ-बाइ-बाइ-बाइ-पुरी जगाई भर गई रुख जाओ अभी मैं यह उठाओंगा कैसे जारे के तारे पहले तो मुझे अपनी गाड़ी आगे करके ना भी ट्रेलर अटाच करना इस यहां से जगा साफ करनी पड़ेगी अभी ऐसे कॉन डिलिवरी करता है यार ठाके पैक देज अब इदर लाओ इसे वैसे यार 1600 मेना बहुत जादा वुटन प्लैंक्स आ जाते हैं prose Гाईस तो यह मैं अपनी घाड़ी पीछे तो लेकर आच रहा हूं और अभी मुझे इस ट्रेलर को अफने घाड़ी से जोड़ना हूँ वैसे यह आयर अपनी घाड़ी मेना जौदा फियूल भी न है 트ेलर को थोड़ा सबाहर लेकर आता हूं लेकिन इस ट्रेलर के ऊपर लोड कराना बहुत जादा टाइम तेगिंग वाला काम है यार कितनो टाइम लग गया हैं जब को लोड करवाने में बहुत कम से कम अरिया में सब को लोड करवा दिया है क्योंकि मुझे अभी न अपने अनिमल के लिए बहुत सारा खाना भी लेना है आगे से तो वह भी पीछे वाले एरिया में मैं लोड करवा दूँगा यार यह ट्रेलर सबसे ज्यादा यूजफूल आइटम है अपने लिए जाने से पहले मुझे एक डर लग रहा है कि अपने फ्यूल नहीं है और अगर मैं यहां से गाड़ी में लोड करवाता हूं और अभी वेपोइंट मांक करते हैं सीधा गास्टेशन का ज्यादा दूर नहीं मैं गाड़ी में कम से कम रेस लेके महां तक पहुचूंगा वह भाई साब लगी ली पूरे के पूरे गास्टेशन प बंद पढ़ गई वह अच्छी वाद है कि गास्टेशन सामने था जल्दी से इसमें फ्यूल भर बाते वह यह रखा गास्टेशन नीचे यह उठा के इसमें लगा दिया और बटन चलो भाई बस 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 अपसे मैं काम करूंगा हमेशा एक भरा हुआ गास्कैन अपनी गाड अब चलते हैं सीधा यहां से जैनरल स्टोर क्योंकि वहां से में लेना है बहुत सारा वीट तो यह रखवा दिया पीछे गाड़ी करें स्टार्ट लेट्स को फट्रफट से पनी गाड़ी में आपे साइड में लगा लेता हूं और जल्दी से ना लोग धेर सारा बैग ऑफ वीट खरीद दिये अब इसको लोड कराना काम सबसे ज्यादा मुश्किल होने वाला है तो में काम करता हूं इसे भी ना मैक्स टू मैक्स जितना ही अपने पास एक बार में जा सकता है उतना लेके जाएंगे ना पर रखवा भाई यह तो पूरा ही चले जाएगा भर के एक स के लिए भी डाइम चीए तो अब जो एक्स्राल है इसको मैं बैक साइट पर लोड करवा देता हूं ओके तो फाइनिली सारा काम कंप्लीट हो चुक है कहर अभी मैं चाहूं तो और भी बैक ओफ फीट लाकर इसमें भरवा सकता हूं बट जरूरत निया भाई अभी से महीने इस बड़े से ट्रेलर में भर के ले जा रहे हैं और अभी अपना इतना काम असान हो जाएगा ना भाई मतलब मेरे को बार बार मार्केट आने के जरूत नहीं है लकडियां अपने पास बहुत सारी है जिससे अपना जो घर है वो शायत से पूरा कंप्लीट हो जाना चाहिए गाड़ी से इसे नहीं चल पारी भाई इसको लोट कराने के बाद हम लोग अपने रेंच पे वापस बहुत सुके हैं और बहुत जोड़तार बारिश भी शुरू हो गई है इतना बढ़िया मौसमता चलब लोग वासे निकले थे पर यहां पर पहुंस्ते पहुंस्ते देख अब या फिर नहीं और अकर मैंने गेट खुला तो हो सकता सारे भारा जाए अभी ना चुप चाप चलके सो लेते हैं इतना ज्यादा अंधेरा हो रहा है कुछ भी नजर नहीं आ रहा है गुड मॉर्णिंग गाइस नेक्स्ट डे फाइनली बारिश बंद होई वरना लास न रात को एक तुम सही तरीके सेट तो करी थी बस मुझे बैक में अंदर लेकर जानी है और यह नहीं जा पाएगी मुझे मालूम था अटक जाएगी बट एक बात अच्छी है कि अगर मैं अंदर मैं कहां से जाओंगा अंदर कहां से जाओंगा मैं पूरा रस्ता ही बंद हो यह वेटिस के ओपर चड़ा और मुझे जम्प मार मार के अंदर आना होगा लेट्स को हां तो एक काम करते हैं सारा का सारा समान में यह पर अनलोड करवा तो यहां खड़े हो कि अगर मैं समान उतारूँगा तो सारा का सारा इह पर गिरेगा और कोई भी पिक बा अब तुम अब थोड़ी बदमाशी आगया बाहर यहां बदमाशी नहीं चलेगी चलो सारे का सारे पिक बिचारे डर के मारे देखो कहां भाग गए यह काफी सही चीज है अगर मुझे इन्हें अंदर करना है तो मैंसे शूट कर दूगा तो डर के मारे अपने आपी बार्न हाउस में खार सारा का सारे का ठाडर के मारे बाहर आ जाये उस दिन लेने ने पढ़ जाएंगे वैट अब इस सारा का सारा समान हम उपडर से अनलोड कर वाज़ेत हो पिर यह बहर आ गया उख जा दुबारा संगानी पड़ेगी चलो अंदर फटा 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 फट अवे तो डर भी तो मैंने फाइनली सारे के सारे बैग फीट उठाके अंदर थो रख दी है और टाइम बचाने के लिए मैंने यूही जमीन फे फैक्ट यह कोई दिक्कत वाली बात नी है और अभी इनको भी बहुचाता भूक लग रही होगी क्योंकि इनका सारा का सारा खाना कातम हो चुगा ह तो मुझे खाना भी डालना इने और थोड़ा सा पानी भी लाकर देना होगा दूसरा वाला बावल भी फुल्फिल कर देते हैं तो यह पूरा भर चुका है पानी इने बाद में देते रहेंगे क्योंकि पानी वैसे भी बहुत कम पीते हैं यह री वाटर बकेट इसको हमने लगाया वेल में और अभी यह जा चुकी है नीचे यह पकड़ा वेल अभी से हमें घुमा घुमा के बाहर लाना है तो मैंने वैल से पानी भी निखा लिया अब जल्दी से ले जाके मैंने पानी देता हूं एक बकिट में इनका पूरा दिन निकल जाएगा इतनी ज्यादा ज़रत इने नहीं पड़ती पानी की लेट्सको अब लेके चलते हैं अपनी गाड़ी को अपने घर के पास यह सारी क मुझे इसका base complete करना होगा यह उठाई यह लगा दी सेमटु से मुझे से हर जगा लगाते जाना है अब उपर की जो वॉला है यह वी कर देते हैं फिर floor यह भी complete यह वाला floor फिर यह वाली wall अभी रैंप की बारी है रैंप में मुझे दो planks और लाके लगाने रुख जाऊ मै यह उपर से उठाता हूँ, यह हो गया ramp, यह हो गया उसका floor, यहाँ पर भी एक wall लगनी है और इधर भी मुझे complete करना है, भाई साब अंदर तो काफी सारे floor बचे हैं, मुझे लग रहे हैं कि लकड़ी की थोड़ी बहुत कमी पढ़ने वाली है, वैसे यह ऐसी बात नहीं है, पूरा का पूरा floor तो complete हो चुका है, पर अभी भी बहुत सारे wooden planks बचे में हैं, अब बारी है, थोड़े से back side की, और चारो तरफ की wall की, फिर मुझे बनाना है उपर वाला floor, और अभी तो आधे wooden planks यूज हो हैं, मैं काली पीली टेंशन ले रहा हूँ, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, finally guys, ground floor पूरा complete हो चुका है, और कितना जादा बढ़िया लग रहा है यार, यह complete होने के बाद, और मैं एक छोटी सी चीज सोच रहा था, कि अगर हम लोग यहाँ पर अपने गिराज के लिए बढ़िया सी रूफ बना देंगे तो वो भी तो काफी ज़दा बढ़िया र लग रहा है, मतलब यार यह सची में थोड़ी सी फ्रंट साइड वाली लूख आ रही है और वो तो ली जो है न वह थोडी बाक साइड सी लूख आ रही है क्योंकि पैसे बात नहीं है यह भी थोड़ी फ्रेंट ही है कर देखा जाए, वह थोड़ी बहुत चेंज है तो मरज करते हैं और इसके बगल में भी same to same यही कर देंगे काफी ज़दा चमकीला घर नहीं हो जाएगा बट ठीक लग रहा है यार बुरा तो नहीं लग रहा है पस थोड़ा चमकता धमकता सा कलर हो जा रहा है वो बैक साइट पर अलग से करना होगा ठीक है अंदर हम लोग थोड़ा लगी paint करने वाले हैं फिलाल अभी यह यूज कर रहा है तो बाहर वाली साइट पर लोग पेंट रहना complete कर देते हैं जब तक चलता है यहां पर भी यह पर भी आपर भी का पूरे घर में कर देंगे इससे ओ वाव यह तो खतम ही होने का नाम नहीं ले रहा लेट को यह पर भ बारी हम लोग और कहीं ना कहीं पेंट कर सकते हैं बाकि हम लोग जब मरजी तब इसका color change कर सकते हैं और आप लोग मुझे comments में जाके बताना कि मुझे कौन सा color करना चाहिए यलो के साथ ना red भी सही लगता है खैर paint का काम हम लोग बाद में देखेंगे अब हम लोग अपनी घर का ना first floor बनाते हैं तो यह वाला part complete हो चुक है उपर जाने की सीडिया मनानी है मुझे तो सबसे पहले देखो अगर first floor बन रहा है तो सीडिय सी बात उसके उपर जाने का रस उपर चलते हैं फिर उपर का बनाएंगे let's go planks ना सारे के सारे मैं नीचे को unload कर वा देता हूं यह उठाए फैके उठाए फैके उठाए फैके अब इसे अंदर लेके चलते हैं मुझे से यहां पर प्लेस करने है six यह बनगी ऊपर की stair अब मुझे पूरा proper blueprint बनाना पड़े आगे तो यह वाला जो फ्लोर है ना यह थोड़ा सा मुझे छोटा रखना पड़ेगा नीचे वाले फ्लोर से तब ही थोड़ी अच्छी लुकाने वाली है वरना तो पूरा यह एक बिल्डिंग बन जाएगा let's go यहां पर यह लगा दिया same to same this side पे भी फिर this side पे भी फिर और नीचे आगया मैं और राइट एक यहां पर लगाना है अब में मैं कैसे मैं यहां से वहां तक का access ले सकता हूं let's go तो यह complete हो चुका है अब बस मुझे ना ऊपर एक must room बनाने का है मेरे पास ना एक छोटा सा must idea हो रहा हम लोग ना यहां पर बालकनी भी बना सकते हैं अ यहां भी सही है अभी ठीक है यहां पर एक और लगा देता हूं यही ज्यादा बेट रहे था तो अभी बालकनी यहां पर बन चाएगी और back side का जो house है हम लोग इसे थोड़ा सा पीछे करके बनाएंगे और मुझे यहां पर एक garage roof भी बनानी है जो की काफी ज़दा सही लग लगाने वाला हूं कुछ है इस तरीके से और एक window लगेगी इधर यह वाला एरिया में सारा का सारा ना ऐसी open छोड़ूँगा तो एक यार आगे क्यों नहीं लगा पार मैं अब आगे काम हम लोग तभी कर पाएंगे जब हम लोग इसके floor में यह wooden planks लगा देंगे तो यहां लगाने तो हमें तो अभी हम लोग चलते हैं उपर वाले floor पर आगे का काम करने के लिए तो अब मुझे decide करना होगा कि आकिर किस तरीके से यहां पर walls और यह window वाली wall लगने वाली है doorframe कहां पर लगेगा यह सब कुछ तो सबसे पहले हम लोग जो window वाली वाल है यह decide करते है तो backside मैंने सोचा पूरी balcony हम लोग रखेंगे तो यहां पर मैं दो यह लगाता हूँ और इधार बीच में मैं लगाने वाला हूँ एक proper gate gate लगाने के लिए मुझे चाहिए होगा doorframe जो की लगीगा यहां पर और अभी यह लग रहा है काफिस है तो हम लोग यूँ चड़के उपर आएंगे देन अपनी entry कहां से होनी चाहिए वो मुझे देखना होगा यहां से यहां से entry काफी ज़्यादा बढ़िया रहेगी तो entry करने के लिए हमें यहां पर भी एक doorframe लगाना है और यहां पर एक लगानी होगी wall ठीक है विससे अगर हम लोग इसको एक चोटा सा store room मना दे तो भी काफी ज़्यादा सही रहेगा बट नहीं यार एक बड़ा room उपर रखते हैं सिफ़ सिंगल रूम उसके लिए मुझे यहां पर लगानी होगी wall एंड इस साइट पर लगानी होगी एक simple wall और अब आगे काम करना है यार यह वाला area भी तो cover करना होगा ना तो इ यह एक बड़ा room हो जाएगा यहां से अपनी entry हुई उपर को हम लोग घुसे यह उपने कमरे में पर यह क्या जगा है यह तो कुछ समझ नहीं आ रही ना यह वह लगाते हैं अब काफी जादा सही लग रहा है क्योंकि काफी जादा complete हो चुका है देखो मैं समझाता हूं हम यहां से नीचे से उपर जाएंगे यह आगे उपर यह अरी अपनी entry यहां से हम लोग घुसे इधर एकदम प्यारी से window है जहां पर हम सारा view ले सकते हैं फिर हम राइट घुमने है राइट में हम लोग यहां पर अपना कोई table लगा सकते हैं जो भी काम करने के लिए चाहिए और इधर balcony से मस्त अपने barn का view ले सकते हैं बाहर आए इधर हमारा जो garage है वो तो भी ढग जाएगा यह बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा नीचे क्या है इसलिए यहां पर भी लगे हाथना एक wall लगा देता हूँ इधर एक wall लगेगी एंड हर जगा window लगने वाली है तो यह एक लगी यहां पर एक लगी यहां पर तैन उसके बाद एक window मैं सुच रहा हूँ यहां लगा दू और इधर तो wall लगाएंगे proper क्योंकि इतनी जादा window लगा के हमें हवा महल भी नी बनाना है कोई एक door frame यहां पर लगा देते हैं और यहां पर मुझे चोटी वाली short wall भी ल लगान है three four finally guys अपना जो first floor है वो भी पूरा complete हो चुका है अभी हम लोग चलते हैं जल्दी से नीचे एक बार इसकी look देखते हैं और sony के लिए चलते हैं क्योंकि अब बाकी काम हम लोग next day करने वाले मतलब sony के बाद करने वाले हैं all right guys में सोके उठ चुका हूँ और अभ इसका यह जो foundation इस पे लगा दिया side वाले fence लगा दिया तो काफी ज्यादा बढ़िया लगेगी इसके look बाकी अभी ना कल रात को मैं दुबारा से अपने pick को खाना देने किया था मैं एकदम प्रोपरना schedule बना लिया कि मुझे इनको खाना देना है फिर उसके बाद जाके सोन है और अभी देखो इनकी जनसंक्या कितनी जादा हो गई है और भाई इनको ना खाना देना बहुत बड़ी problem है मतलब बहुत जल्दी खाना खतम कर देते हैं उसके बाद दुबारा fill करना पड़ता है तो मैं इसका solution ढूंड़ा मुझे एक automatic system बनाना पड़ेगा जिससे इने बस अपने आपी खाना मिलता जाए और मुझे कुछ ना करना पड़े फिलाल अभी मेरे को अपना सबसे वहले घर complete करना है और वो मुझे ही करना पड़ेगा ठीक है वो automatic नहीं होगा एक यहां पर लगाना है अब मुझे जाना पड़ेगा बार बारी ऊपर आगे का काम करने के लिए one two let's go इदर भी लगा जेते हैं दो यह उठाए मैंने लकणियां and jump और इदर प्लेस फिर jump इदर प्लेस बैक साइड का काम तो मैं यही से कर सकता हूं और अपनी गाराज में गाड़ियां एकदाँ मस्त आके खड़ी हो जाएंगी किसी कोई दिक्कत भी नहीं आने है ज्यादा कुछ नहीं करना रूफ तो एक दिम ट्रैंगल वाली जो होती है थोड़ी चाइनीज हाउस में चलती है वह बनागी खतम करेंगे one two three four और एक वाल लागी बस इसके बात सारा का सारा काम पेंट का बचा है फिर हमें अपनी घर में बहुत सारा समान लाके रखना believeimizi अपने डिपेंटर हैं लाके रखते हैं और नीच देखागो ने धूब होरे हैं और रहा है लाइट करेगा और लाइश पर बैट करेगा और मुछे do नहीं बना है बस एक हॉल बना दिया है तो एक आध हम लोग रूम डिवाइड करेंगे आपर पार्टीशन होगा भी वैसे भी हमें एक बारी और जाना होगा हाडवेर स्टोर पे क्योंकि अपने पास पेंट सारा नहीं है हमें और पेंट वहां से लेकर आना है फिलाल अभी हम लोग आगे का काम करते हैं हमें यहाँ पर दोर भी तो लगाने थे हर जगा तो यह रहा वोडेंड दोर और अच्छी बात है कि वोडेंड दोर में हमें बिल्कुल भी मैटल की जरूत नहीं पड़ती यह बस वोड से पूरा कंप्लीट हो जाएगा तीन लग गए हैं नीचे लगने वाले अवे एकदम लुक चलेगी रुक जाओ पेंट हुआ भी या फिर नहीं हुआ मेरे को तो यह नहीं पता चल रहा हुआ है हुआ है कितना गंदा लग रहा है यह दूर ऐसे लिग इसके टैक्स्च्चिर उडगे मुझे यह से वापिस ठीक करना है भाई रुक ज ले अपने पास स्टेर्स है वेट इस जगह का यूज हम लोगे स्टेर्स के लिए नहीं कर सकते क्या मैं तो सोच रहा था यह जगह वेस्ट हो गई पर यह तो बहुत जादा बैस्त है यहां से हमारी स्टेर्स चलेगी किसी को क्या दिकत अगर बंदा यहां से सीड़ी है और राइट गाइस तो फाइनली मैं हार्डवेर स्टोर जाके और भी बहुत सारा समान लेकर आ चुका हूं जो कि हमारे इस बड़े से मेंशन को बनाने के काम आने वाला है और इसमें सबसे जौदा हैं प्लैंक्स क्योंकि अपने पास सारे प्लैंक्स खतम हो गई थे और सारे के सारे मुझे यहां पर लगाने हैं फिलाल अभी जल्दी से हम लोग ऊपर चलते हैं क्योंकि जो टॉप फ्लोर का में इस रूफ का जो ब्लूप्रिंट है वो अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है तो यहां पर मैंने दो तीन वाल्स बना दी थी तो इससे सबसे पहले ह यहां पर लगाने है ताकि यह वाला जो पार्ट है यहां खतम हो जाए वैसे भी वुड़न फ्लोर बस इस तीन जगह पर लगने वाले है इसके बाद अपना जो घर है वो यहीं तक बनेगा और वैसे इसके उपर तो प्रॉपर रूपर रूफ आने वाली है तो मैं यहां प पर ट्राइंगल सानी होता मुझे यहां पर वो लगा नए ट्राइंगल वाली वाल पहले मुझे इतने मेना वुड लाके लगाना चाहिए फिर आगी का कामना से इस समझ में आएगा यह सारा का सारा समान भी मुझे गाड़ी से अनलोड करना पड़ेगा तब ही हम लोग यह कुछ एक इस टाइप से लगेगा यह भी अच्छा है यह हम लोग यहां पर प्लेस कर देते हैं और इसके फ्रेंट में लगने वाला है यह यह तो काफी सिमिलर है वुड रूफ हाँ यह लगनी है यहां पर कुछ इस टाइप से ओल राइट तो यह वुडन रूफ में ढूं मेरा दिमाग खराब हो गया था बार बार जा गया यह यहीं बार लेके चलते हैं अब हेलो यह यह जो कोई नी फिलाल अब मुझे से कंप्लीट करना अब ही हो जाएगा काम मुझे दूबारा लकड़ी यह लेने नहीं जाना मैं अपने पूरे के घर की रूफ ना यही पर न क्या ओल्राइट गाइस तो फाइनली जो अपना मैंशन है वो ओल्मोस 90% कंप्लीट हो चुका है बाहर से मिंच उसका एक्स्टीरियर 90% कंप्लीट हो चुका है बस जो एक रूफ है ना वो भी थोड़ी सी रह रहे है और साथ ही कहीं कहीं पर ना इंकंप्लीट सा लग रहा ह और यहां पर भी काफे इंकंप्लीट लग रहा है जैसे इतर से चूटा हो गया और इतर से बड़ा हो गया मुझे यह तोनों बराबर करने होगे वेट मिर को तोडना होगा एन यहां पर मुझे बिल्ड करना होगा एक को और कुछ इस थाइप से वान एंड टू लेट्स को बताइन यार मुझे क्यों घर बनाने में इतना जादा मज़ा आता है अब वो सब तो हो गया एक वाल मेरे साब से यहां पर भी लगनी चाहिए और सेम तो सेम यहां पर भी ट्रैंगल वाली लगेगी ताकि यह पूरा कंप्लीट हो जाए यह वाली कुछ इस तरीके से यहां पर आगी लेट्स को अभी यह पूरा कंप्लीट हो जाएगा अब एक फ्लोर उपर और बनना है लेकिन नहीं वैसे जरूरी नहीं है अगर हम लोग चाहिए तो कुछ इस तरीके से यहां पर रूफ बना के इसे complete कर सकते हैं हाँ खाली बीली फ्लोर क्यों नाना है यहां पर यहां पर नहीं लग रहा है वेट क्यों कि गाइस तो भी मैं समझ गया इधर वह रूफ क्यों नहीं लग रही थी क्योंकि इधर कोई वाली नहीं है उसे support भी चीया होगा तो अभी हम लोग शायद इसके ओप फिर इंटेर हम लोग बाद में करेंगे वह आप लोग मुझे बताना कि मुझे क्या-क्या गिर के अंदर लाके रखना चाहिए क्योंकि इस game के अंदर बोहुत सारा समान है मुझे यहां पर नानाए बात रूम भी बनाना है स्टोरेज रूम भी बनाना है अपना एक क्राफ कर एक क्रिएंच एक शिल्वलर के बनाघन चीह और वाल्स पी पेंच कहना चाहिए और क्या क्या समाल लाके रखना मैं काफी सही color लेक रहा हूँ दोनों साइट से हो चुका है और अभी मैंसे बंद करूँगा तो काफी सही look आ रही है अब हम लोग अंदर चलते हैं पूरे के पूरे घर मेना भी जल्दी से हम लोग paint कर देते हैं पहले इसमें करा इधर से फिर इधर से थोड़ा पुराना सा लग रहा है पता नहीं क्यों बढ़ा ठीक है अच्छा दोर लग रहा है गल्दी से मैंने paint पे ओ वाल पे बी कर दिया इसको ठाओ वान ट्यू लेट्स को और जो बाहर वाले fence है यहां पे भी यही वाला paint कर देते हैं बढ़िया लगेगा अच्छा लग रहा है घर की सीडियों पे भी मैं यही वाला paint करने वाला हूं अब चलते हैं जल्दी से हम लोग उपर यह वाले डोर पे भी paint ऐसे भी तो घर के सभी डोर पे paint हो गया है मैं ग्रे कलर का भी paint लेकर आया था और वह वाला जो paint है ना वह मैंने सोचा था कि हम ल बाहर भी मुझे हर एक फैंस पर ब्राउन वाला paint लेकर आया था अब देखने है कि यह जादा बेटर लग रहा था यह तो पहले वाली वुड की तरह हो गया ना थीक लग रहा है मुझे अच्छा लग रहा वाई सची में अब यार मैंने गलती से गेट पे भी घर दे चलो क अब आपको समझ आजाएगा मैं यह वाला paint क्यों लेकर आया था था कि इन दोनों का combination एकदम मस्त मैच हो और मैं आप लोको ने फ्रेंट लुक दिखाता हूं अपने घर की यह देखो यहां पर जितना भी लकडी वाला अरिया था महां पर मैंने यह वाला paint लगाया है उपर 3 & 4 लेट्स गो अब आ रहे है ना luxury mansion वाले लुक अब तो guys सब कुछ हो गया लेकिन आगे का काम करने के लिए मुझे ना rooftop पे जाना पड़ेगा तभी हम उसे कर पाएंगे विलाल यह जो है इसको मैं सोचरों की ना brown कर देते हैं थोड़ा gate से भी matching matching हो जाएगा और front side भी थो पूरा complete हो गया बस जो रूफ है ना उस पर मुझे ले जाके red color करना होगा let's go finally फूरा mansion complete बट रूफ पे मैं चड़ूंगा कैसे या red color में लेकर तो बहुत सारे आया हूं बट मैं जाओंगा कैसे जाने की ज़्यूर होता हम यहां से भी तो कर सकते हैं कुछ नहीं नहीं कर सकते हैं अगर मैं यहां पर करूँ तो वेट यहां से भी हम लोग रूफ पे paint कर सकते हैं मेरे को एक बाहर जाके देखना होगा हो भी रहा है या फिर बस एक बटन दब रहा है रूप जाओ मैं देख के आता हूं दूर से पता चलेगा ओ नाइस रूफ पे भी paint हो रहा है और क्या ही चमक रहा है वो चलो वाई चलो फाइनली अपना luxury mansion complete हो चुका है और अभी ना foggy weather हो रहा है इसलिए यार यह थोड़ा ब्लर ब्लर सा दिख रहा है बठाँ जब एकदम मस्त मौसम होगा पूरा sunny weather तब आप लोग को एकदम real quality दिखे की इस घर की तो चलो गाईस आज किस वाली वीडियो में इतना ही उमीद आप लोग को यह वाली जो वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी और यह घर भी अच् और यह भी बताना कि मुझे इसके अंदर और क्या-क्या लगाना चाहिए बाकी इस वीडियो पर इम करते हैं 5 लाक लाइक का तो सभी लोग लाइक करके लाइक गोल कम्प्लीट कर दो और जो भी चैनल पर नहीं हो चांब को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स वीडि कर दो कर दो